Hello students, good morning. आज हम पढ़ने वाले हैं हनीकॉम्ब क्लास सेवेंथ की टेक्स्ट बुक। इसमें हम लेसन नंबर पढ़ेंगे सिक्स, एन Expert Detective, जो कि छोटे बच्चे दो हैं, वो दो हैं निषाद और माया। दोनों ही डिटेक्टिव की तरह काम करते हैं इस पूरे लेसन में। अब हम देखने वाले हैं कि वो कैसे काम करते हैं डिटेक्टिव की तरह। यहाँ से शुरू करते हैं। आज हम, आज मैं आपको हाफ लेसन कराऊंगी, हाफ बाद में कराएंगे। As we walked back towards the clinic, Seven said, he doesn't look anything like a monster, Maya. इसमें दो बच्चे हैं, एक का नाम है माया और एक है सेवन। सेवन जो है वो माया का ब्रदर है, यानी कि माया का भाई है। As we walked back towards, यानी कि जैसे ही हम क्लिनिक में गए, हमें he doesn't look anything like a monster, यानी कि वो इंसान जो है वो किसी मॉन्स्टर की तरह बिल्कुल नहीं दिख रहा था। अब ये किसकी बात कर रहे हैं? ये एक, एक ऐसे इंसान की बात कर रहे हैं जिसके ऊपर ये लोग डिटेक्शन करना चाहते हैं, यानी कि जिसके बारे में ये सारी इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं। But did you see how thin he is, लेकिन क्या तुमने देखा वो कितना पतला है। Maybe he is very poor, शायद वो बहुत ही गरीब है। And can't afford to eat, और खाना भी नहीं खरीद सकता। यानी कि एक, एक ऐसे इंसान के बारे में बात कर रहे हैं जो बहुत ही पतला है और उनको लग रहा है कि ये बहुत गरीब होगा, ना तो ये खा सकता है, इसके पास अच्छा खाना खाने के लिए भी पैसे नहीं हैं। फिर बोलता है he can't be poor if he is a crook on the run, अगर वो कोई ठग है वो बिल्कुल भी गरीब नहीं हो सकता। क्रुक मीन्स होता है ठग। I told him, मैंने उसको बताया। He is probably got millions of rupees stashed away somewhere in that room, यानी कि वो जिस रूम में रहता है ना, वो, वो वहाँ पर मिलियंस ऑफ मिलियंस रुपीज़ जो है वो उसने छुपा रखे हैं, बहुत सारे पैसे उसने छुपा के रखे हैं चोरी कर करके। Do you really think he is a criminal Maya? अब वो जो लड़का है इसमें, छोटा बच्चा है, वो अपनी बहन को बोलता है क्या तुम्हें सच में ऐसा लगता है माया कि वो एक क्रिमिनल है, कि वो एक अपराधी है? He doesn't look like one, Nishad looked doubtful. Nishad देखता है और बोलता है ना, ये कोई क्रिमिनल जैसा तो नहीं लगता। Of course he is one Seven, I said, यानी कि माया ने कहा हाँ बिल्कुल ऐसा लगता है। ये सेवन कौन है इसमें? सेवन जो है माया ने अपने भाई को कहा है, यानी कि उस, उन्होंने उसका एक नाम रखा है जो कि है सेवन। I said And he certainly isn't starving. मैंने कहा वो भूखा नहीं मर रहा है। मिस्टर मेहता टोल्ड अस, अब मिस्टर मेहता है, that Ramesh brings his meals up from the restaurant downstairs. अब, अब कोई मिस्टर मेहता है इस स्टोरी में जिसने कहा है कि कोई रमेश है। रमेश कौन है? जिसका नीचे रेस्टोरेंट है। डाउन स्टेयर्स का मतलब है सीढ़ियों से उतरते ही एक रेस्टोरेंट है उनकी बिल्डिंग में, जहाँ से रमेश हर रोज़ उसके लिए खाना लेकर आता है। मतलब वो भूखा नहीं मर रहा है। अब हम आ गए हैं नेक्स्ट पेज पे। But Maya, Mister Mehta told us he doesn't work anywhere. लेकिन माया, मिस्टर मेहता ने तो हमें बताया था कि वो कहीं भी काम नहीं करता। So how can he possibly have money to pay for the food, Nishad said. जो निषाद है वो कहता है कि जब वो कहीं काम ही नहीं करता तो वो खाने के लिए पैसे कहाँ से देता है, तो उसके पास पैसा नहीं होना चाहिए। Exactly, I exclaimed. He must have lots of money hidden somewhere, maybe in that trunk in his room. उन्होंने, उसने कहा बिल्कुल ठीक बात कही है तुमने, निषाद ने कही है कि बिल्कुल ठीक बात कही है निषाद तुमने। He must have lots of money, उसके पास बहुत सारा पैसा होगा जो उसने छुपा के रखा है कहीं ना कहीं तो। शायद, मे बी, मे बी का मतलब होता है शायद। In that trunk, trunk means एक बॉक्स रखा है उसके रूम में, बक्सा बोलते हैं जिसको। It's probably full of silver and gold and jewels and, यानी कि शायद वो सोने चांदी और हीरे जवाहरात उससे भरा हुआ होगा। What what rubbish, Nishad interrupted. जब माया ये सारी बातें बोल रही थी ना कि उसके वहाँ पे, वहाँ पे सोना चांदी होगा, तो निषाद उसको बीच में रोक देता है, क्या बकवास कर रही हो तुम, what rubbish, I know I am right, stop it. यानी कि हाँ मैं सही हूँ, तुम बेवकूफ़ हो निषाद। अब माया बोल रही है, I told him by the way Seven, यानी कि हाँ मैंने उन्हें बताया था Seven. Do you see his scars, क्या तुमने उसके निशान देखे हैं उसके चेहरे पर या कहीं भी? I, I couldn't, it was too dark. नहीं, निषाद बोलता है कि मैंने नहीं देखा कि वहाँ पे बहुत अंधेरा रहता है ना, इसलिए मैं देख नहीं पाया। But I bet he got them during a shoot out with the police और समथिंग। मुझे तो, माया कहती है मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद उसको ये सारे जो निशान है ना उसको मिले हैं कब, उसको मिले जब वो पुलिस के साथ लड़ाई हुई होगी उसकी और समथिंग, या फिर ऐसा ही कुछ हुआ होगा, लड़ाई हुई होगी तो, तो उसको मा-, उस, उसको चोट लगी होगी, ये उसी के स्कार्स हैं उसको। Mummy told us quite clearly that were burns scars, Nishad said firmly. Nishad कहता है कि मम्मी ने तो हमें बताया था कि बिल्कुल अच्छे, अच्छे से बताया था कि ये जो उसके, उसके बर्न्स हैं ना, ये, ये जो स्कार्स हैं उसके निशान पड़े हुए हैं, ये सारे उसके जलने के निशान हैं।
अब हम आ गए नेक्स्ट पेज पे। अब देखो, आप लोग पढ़ रहे हो ना तो साथ के साथ बुक लेकर बैठो, ताकि आप बिल्कुल ठीक से एक एक लाइन जो है वो अच्छे से देख सको और उसको पढ़ सको। Perhaps the police had to set his house on the fire to force him out. I suggested Seven looked unsecure. माया कहती है मतलब माया ने कहा कि मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद पुलिस जो है ना, उसने उसका हाउस मतलब उसके घर को फायर यानी कि आग लगा दी होगी जिससे उसको बाहर आना पड़े। तो मैंने ऐसा कहा और जो सेवन है ना, मेरा भाई है जो, वो लुक्ड अनसिक अनश्योर यानी कि उसको ऐसा नहीं लगता। On the Monday following Mama's birthday Seven went along with her to the clinic at Girgaum. As I was spending the evening with a school friend और जो अगले दिन है, मम्मा का बर्थडे है तो सेवन जो है ना, वो वो जो है क्लिनिक चला गया है गिरगांव में। एंड I was spending और मैं जो है शाम को अपनी स्कूल फ्रेंड के साथ खेलने वाली हूँ। Where they when they return यानी कि जब वो लोग वापस आए, Nishad told me he had been to see Mister Nath यानी कि उन्होंने मिस्टर नाथ को देखा। And I felt almost annoyed that I hadn't been there और मुझे ऐसा अजीब सा लगा कि मैं वहाँ क्यों नहीं थी। I Seven had been quite upset about Mister Nath's gaunt appearance and was sure that he was starving. उसने देखा कि जो मिस्टर नाथ जो है, उनकी जो लुक्स है मतलब वो कैसे दिखते हैं, वो बिल्कुल ही अजीब से दिखते हैं और वो शायद उनको, वो भूख के कारण ऐसे हो गए हैं, बिल्कुल पतले से। He told me that he had knocked loudly on Mister Nath door. उसने ऐसा बताया मुझे कि उस शाम को ना at that evening and said open the door quickly Mister Nath. उसने कहा, जो निषाद है मेरा भाई, उसने मुझे बताया कि जो उन उस, उसने ना मिस्टर नाथ का जो दरवाज़ा है उस पर ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाई, नोक किया उस उस दरवाज़े पे उस शाम को और कहा ओपन द डोर क्विकली, यानी कि जल्दी से दरवाज़ा खोलो। क्विकली मीन्स बहुत जल्दी, कि जल्दी से दरवाज़ा खोलो mister Nath. The man had opened it and asked him lost another marble, यानी कि जो आदमी मिस्टर नाथ अंदर जो रूम के थे, यानी कि जिसके बारे में ये लोग डिटेक्शन करना चाहते हैं, वो है मिस्टर नाथ। तो तो जो है वो दरवाज़ा खोलते और पूछते हैं क्या तुम्हारा कोई और और मार्बल गुम हो गया है। मार्बल क्या होते हैं? छोटे छोटे कंचे जिनके साथ बच्चे गेम खेलते हैं। He had obviously recognised my brother. उसको ऐसा लगा कि शायद मेरा भाई आया है। नो सेड निषाद, नहीं, निषाद ने कहा। I had taken the man's hand in his own, यानी कि वो जो है मिस्टर नाथ का हाथ अपने हाथ में पकड़ता है और he thrust a bar of chocolate into it, और उनके हाथ में एक चॉकलेट रख दे चॉकलेट रख देता है।
Did you get a chance to peek into the trunk? Seven I asked, यानी कि जो माया है वो पूछती है कि क्या तुमने वो जो ट्रंक उसके वहाँ पे रखा है उसकी तरफ देखा, एकदम सीक्रेटली क्या तुमने उसकी तरफ देखा था? निषाद लुक्ड डिसअपॉइंटेड, यानी कि निषाद जो है वो, अ, निषाद को ऐसा लगता है कि हाँ मैं वहाँ, मैं वहाँ नहीं देख पाया। He didn't even ask me in, he said, यानी कि उसने तो मुझे अंदर आने के लिए भी नहीं कहा था तो मैं कैसे देखता। Then he smile, फिर वो स्माइल करता है। But I did found out something Maya, लेकिन मुझे कुछ तो पता चला है माया, हँसते हँसते बोलता है वो। I went down to the restaurant where Mister Ramesh works and talked to him, यानी कि मैं जो है नीचे रेस्टोरेंट है ना, मैं वहाँ पे गया था और मैंने मिस्टर, अ, रमेश से पूछा, अ, उनके बारे में, मिस्टर नाथ के बारे में। Good for you Mister Detective, हाँ ये तुमने अच्छा किया Mister Detective. I said, I said patting on him the back, मैंने उसकी पीठ को थपथपाया और कहा बिल्कुल बहुत अच्छे, I hope you question him properly, हाँ मुझे, अ, आशा है कि तुमने बहुत अच्छे से उनको क्वेश्चन किया होगा। सेवन लुक्ड प्लीज्ड, यानी कि सेवन जो है वो बोलता है Ramesh told me that he takes two meals for Mister Nath every morning and evening. उसने कहा कि मैं ना हर रोज़ जो है दो बार उनको खाना देने के लिए जाता हूँ, और एक बार सुबह और एक बार शाम को, and two cups of tea, और दो कप चाय देने के लिए जाता हूँ। वन इन द, अब नेक्स्ट पेज पे जाएँगे हम, one in the morning and one in the afternoon, एक सुबह में और एक दोपहर के बाद। अब हम आ गए हैं नेक्स्ट पेज पे, morning and one in the afternoon. वो उनको चाय देने जाते हैं एक सुबह को और एक दोपहर के बाद। Ramesh says he is not very particular about what he eats. Ramesh ने बताया कि वो है बिल्कुल भी नखरे वाले सिस्टम नहीं है, कि वो नखरे नहीं करता अपने खाने के बारे में। He all, he is always the same food, it's always the same food. वो हमेशा एक जैसा खाना खाता है। टू चपातीस, दो रोटियाँ, सम दाल, कुछ दाल, एंड ए वेजिटेबल, और एक सब्जी खाता है। Mister Nath pays cash and tips well, इनके जो मिस्टर नाथ हैं वो कैश में पैसे देते हैं और कुछ मुझे टिप्स यानी कि एक्स्ट्रा पैसे भी दे देते हैं। Ramesh told me something very strange, Ramesh ने मुझे कुछ बहुत ही स्ट्रेंज जो है वो बताया। माया सेवन, अ, मतलब माया मुझे रमेश ने कुछ स्ट्रेंज बताया है। सेवन ने और, और आगे बताया, seven added almost every Sunday, हमेशा, अ, ऑलमोस्ट यानी कि हर एक संडे को he carries two lunches to Mister Nath room, कि जो, अ, रमेश है वो दो लंच लेके जाता है मिस्टर नाथ के रूम में। And the same man is with him each time, और हमेशा उसके साथ एक आदमी होता है। ही स्टॉल, वो बहुत लंबा है, फेयर यानी कि बहुत ही गोरा है, स्टाउट एंड वेयर्स स्पेक्टेकुलर्स, और चश्मे लगाता है। Ramesh, uh, Ramesh says his visitor talks a lot, यानी कि जो रमेश बताता है कि जो आदमी आता है ना उनके पास, वो बहुत बोलता है। Unlike Mister Nath who hardly speaks, यानी कि मिस्टर नाथ के बिल्कुल अलग, जो कि बहुत कम बोलते हैं मिस्टर नाथ, लेकिन वो जो उनके पास आता है ना वो बहुत ज़्यादा बोलता है। वेल डन निषाद। अब जो है माया बोलती है बहुत अच्छे Nishad, I told him now that we have made some progress with our inquiries, यानी कि अब हमने कुछ ना कुछ तो अपने प्रोग्रेस करी है अपनी इंक्वायरी करने में। We, uh, we, we will have to sort out all the facts that expert detective so that we can trap the crook, यानी कि हम जो है सारे के सारे फैक्ट जो है वो जांच कर लेंगे। फैक्ट मतलब सारी बातें जो हमने उनके बारे में सुनी है वो लोग हम एक डिटेक्टिव की तरह देखेंगे और देखेंगे कि we can trap the crook, यानी कि हम जो है एक ठग को पकड़ लेंगे। फिर उसके बाद how do you go on Maya seven sighted, how can you possibly imagine he is a crook, he looks so ordinary. क्या तुम how you go, how do you go on, यानी कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है Maya, how can you possibly imagine, यानी कि तुम्हें ऐसा लगता ही कैसे है कि वो एक ठग है। ही लुक्स सो ऑर्डिनरी, वो बिल्कुल ही एक साधारण इंसान की तरह दिखता है। Criminals can look quite ordinary smarty, I retorted, यानी कि फिर माया बोलती है कि क्रिमिनल्स भी बिल्कुल ही साधारण दिख सकते हैं। Smart, I retorted, do you see a see the picture of the Hyderabadi house, house breaker in the papers yesterday. क्या तुमने जो येस्टरडे यानी कि कल जो न्यूज़पेपर आया था उसमें हैदराबादी की फ़ोटो देखी थी? वो बिल्कुल ही ऐसा ही दिखता था, वो भी तो एक क्रिमिनल है। He looked like any man on the street, वो, वो किसी की तरह भी एक, एक गली में चलने वाले इंसान की तरह भी तो दिख सकता है। निषाद लुक डाउटफुल, लेकिन निषाद को ये बात जो है वो संदेहपूर्ण लगती है, मतलब डाउटफुल लगती है। The monsoon broke the next day, यानी कि अगले दिन जो है मानसून आ जाता है। मानसून क्या होता है? बारिश आती है उसमें। मानसून का समय होता है गर्मियों के बाद वाला। ये एक वेदर सिस्टम है मानसून, जिसमें, जिसमें बहुत सारी बारिश आती है, बिजलियाँ कड़कती हैं, बहुत हवाएं चलती हैं, तूफान आते हैं। Dark clouds accompanied by blinding flashes of lightning and roaring rolls of thunder burst with all their fury. Fury का मतलब होता है वो हमें डरा रहे होते हैं हर चीज़ के साथ। मानसून आया है यानी कि डार्क क्लाउड्स आए हैं, बहुत ही गहरे काले बादल आए हैं। Accompanied by blinding flashes of lightning, यानी कि बिल्कुल अंधा कर देने वाली फ्लैश, फ्लैश जो है वो आ रही है, मतलब बिजली हमें इतनी तेज़ी से कड़क रही है। और, और रोरिंग, रोरिंग मतलब एकदम बहुत ज़ोर की आवाज़ आ रही है जब वो, जब बिजली कड़क रही है। Thunder burst with all their fury.
Flooding the streets with a heavy downpour जिससे क्या हो रहा है कि सारी की सारी स्ट्रीट्स मतलब गलियाँ जो है, वो बहुत ज़्यादा पानी से भर चुकी हैं। इतना पानी बरसा है कि बहुत सारी फ्लडेड हो चुकी है, हर जगह फ्लड आ चुका है। School was to have reopened after the summer holidays लेकिन स्कूल तो जो है वो हमारा छुट्टियों के बाद खुलेगा, जो समर में छुट्टियाँ होती हैं। But no traffic could move through the flooded roads and there was an unexpected holiday. Unexpected holiday होता है जिसके, जिस, जिन छुट्टियों के बारे में हम सोचते भी नहीं हैं। जैसे कोरोना वायरस आ गया ना, हमारी छुट्टियाँ पड़ गई। पहले किसी ने नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ वायरस आएगा और, और फिर हमारी छुट्टियाँ छुट्टियाँ हो जाएंगी, जैसे हॉलीडेज़ हॉलीडेज़ चल रही हैं अब सारी। लेकिन कोई भी ट्रैफिक जो है वो पानी में से नहीं चल सकता, तो इसलिए छुट्टियां पड़ गई हैं। I thought I I would spend the time usefully. मैं सोच रही हूँ कि मैं अपना समय जो है बहुत अच्छे से इस्तेमाल करूँ। I sat at my desk, मैं जो है अपनी मेज और मतलब अपनी टेबल है जो स्टडी टेबल है उसके पास बैठ गई हूँ। इन अवर बेडरूम, मतलब हमारे बेडरूम में, with a sheet of paper before me, और मेरे पास जो है एक पेपर, एक एक शीट है मेरे सामने और एक पेन है मेरे हाथ में जिसमें मैं अब कुछ लिखूँगी। तो अब देखो ये जो लेसन है ना वो हाफ कंप्लीट हो चुका है और जो नेक्स्ट हाफ लेसन है ना वो मैं आपको बाद में करवाऊंगी, ठीक है। इतने आप इसको पढ़ो अच्छे से। Okay, thank you.